हम लोग अपने सीखने की प्रक्रिया को जारी रखते हैं। आज के सेशन में हम लोग इस वीकली एनालिसिस को देखेंगे कि कल मंडे के लिए हमारे क्या ट्रेड प्लान होंगे, अभी पिछले हफ्ते की क्लोजिंग कैसी है और जिन जिन बिहाफ पर जो जो प्राइस एक्शन के सेटअप्स पर हम लोग काम करते हुए आगे बढ़ रहे हैं उन्हीं को रिलेट करते हुए आगे लेकर जाएंगे। पहला पॉइंट, एज अ ट्रेडर हमारी जिम्मेदारी क्या है? आखिरी दिन की क्लोजिंग को अच्छे से देखना, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखिए 12 तारीख की ये आपके सामने तीन कैंडल्स क्लोजिंग को प्राइस चढ़कर बंद हुआ, ठीक है। उसके पहले प्राइस वीक था, वीक प्राइस में प्राइस चढ़कर बंद हुआ है, ठीक है। ऐसे प्राइस में अगले दिन की ओपनिंग कैसी होने की होगी गुंजाइश? पॉजिटिव ओपनिंग। पॉजिटिव ओपनिंग कैसी होती है सर? या तो प्राइस कॉस्ट पर खुले और पहली कैंडल ग्रीन बनाए या फिर गैप अप कर दे। ये ओपनिंग की बात की है। अच्छा, अब क्लोजिंग से ओपनिंग तक जब हम लोग एनालाइज करते हैं ना, सिर्फ प्राइस की ओपनिंग को एनालाइज करने की बात कर रहा हूँ, पूरे दिन का प्रेडिक्शन करने की बात नहीं कर रहा हूँ, सिर्फ ओपनिंग को, है ना। तो एक बात को अब मैं यहाँ पर आप एक पॉइंट ऐड कर रहा हूँ। हम लोगों ने क्लोजिंग पर खूब सेशन किए, अब डेली हम लोग जब एनालिसिस करते हैं ये साढ़े दस का, तो इस चीज़ का हम लोग खास ख्याल रखते हैं कि पिछले दिन की क्लोजिंग और अगले दिन की ओपनिंग को रिलेट किया जाए और दोनों को एक के जैसे देखा जाए, ठीक है। और हम लोग लगातार इसी बिहाफ पर बहुत अच्छे ट्रेड प्लान अपने बनाते आए। अब थोड़ा सा हम लोग अपग्रेड करते हैं, एक पॉइंट मैं और जोड़ दूंगा तो आपको और आसानी होगी चीज़ों को प्रिडिक्ट करने में नेक्स्ट सेशन के लिए। जैसे हम लोग क्लोजिंग को देखकर, जैसे पूरे दिन का इंट्राडे का ध्यान से सुनिए, सवा नौ से लेकर सवा तीन, ठीक है, ये पूरा मार्केट टाइम है। पहले पंद्रह मिनट प्री मार्केट होते हैं, लास्ट के पंद्रह मिनट पोस्ट मार्केट होते हैं, ठीक है। इस मार्केट को हम एक पार्ट में भी डिवाइड करते हैं, इसको हम कहते हैं फर्स्ट फेज, इसको हम कहते हैं सेकंड फेज, ठीक है। बारह साढ़े बारह तक का सेशन फर्स्ट फेज हो जाता है और साढ़े बारह एक के बाद का जो प्राइस होता है वो सेकंड फेज हो जाता है। हम लोग जो बिलीव करते हैं प्राइस पर, मॉर्निंग में प्राइस कुछ भी करके बंद हुआ हो, चाहे चल कर बंद हुआ हो, चाहे गिर कर आया हो, बारह साढ़े बारह एक तक, उससे हमको बहुत लेना देना नहीं है। उससे लेना देना तभी है जब सेकेंड हाफ का मोमेंटम भी फर्स्ट हाफ को सपोर्ट कर रहा हो, ठीक है। कि बारह साढ़े बारह तक प्राइस गिरता रहा तो एक डेढ़ दो बजे के बाद भी प्राइस या तो गिरे या सस्टेन करे, तो, तो यही मोमेंटम है जो मॉर्निंग में आया था, वही ट्रेंड है अभी रिसेंटली, ठीक है। लेकिन अगर प्राइस के पहले हाफ का मोमेंटम हायर साइड है और सेकंड हाफ का मोमेंटम लोअर साइड है, तो अगले सेशन के लिए प्राइस वीक है, स्ट्रांग नहीं है। क्यों? हमारा पूरा बिलीव होता है सेकंड हाफ के मोमेंटम पर। Professional are closes the market. Professionals को हम मानते हैं कि वो क्लोजिंग से पहले पोजीशन लेते हैं। सेकंड हाफ पूरी तरीके से डिपेंडेंसी किस पे रखता है? बड़े ट्रेडर्स पर, जो बड़ा इन्वेस्टमेंट ले, बड़ा पैसा लेकर आते हैं, जिसको हम स्मार्ट मनी कहते हैं। आप लोग एसएमसी सीखते हैं ना, स्मार्ट मनी कॉन्सेप्ट, वो स्मार्ट मनी किसका है? जो सेकंड हाफ की खरीदारी कर रहा है। स्मार्ट बाइंग होती है साढ़े बारह एक के बाद खरीदारी करना। अच्छा, इसको लॉजिकल भी आप कह सकते हैं।
देखिए, एक अच्छा इन्वेस्टर या अच्छा खरीदार या अच्छा बिकवाल वो है जो पहले बाजार खुलने के बाद दो तीन घंटे प्राइस के सेंटीमेंट को समझे, फिर अपनी पोजीशन बनाए सर। तो इंस्टीट्यूशंस के पास तो बहुत बड़ा पैसा है, बहुत माइंड ऐसे एक साथ बैठते हैं जो चार्ट्स को, डाटा को एक साथ देख रहे हैं, तो वो तो गलती करेंगे नहीं, है ना। तो वो पहले एनालाइज कर लेते हैं कि पहले दो तीन घंटे में कैसा प्राइस का बिहेवियर है, कैसा मार्केट सेंटीमेंट है, उसके अकॉर्डिंग सेकेंड हाफ में प्लान करते हैं। सेकेंड हाफ का जो प्राइस है वो ज़्यादा रिलायबल है फर्स्ट हाफ से। फर्स्ट हाफ का प्राइस तभी रिलायबल है जब सेकेंड हाफ का प्राइस एक्शन भी फर्स्ट हाफ को सपोर्ट करता है, ठीक है। कि पहले तीन चार घंटे मॉर्निंग में बाजार चल कर गया तो शाम को भी या तो प्राइस चल कर जाए या रुका रहे, अब गिरावट ना हो, ठीक है। तो सेकेंड हाफ का मोमेंटम अगले सेशन का प्राइस एक्शन को हम लोग लगभग लगभग मान सकते हैं कि उसी तरीके का रहेगा। अब यहाँ पर अगर आप गौर करें तो ये देखिए, ये समय हो रहा था जब हम ये प्राइस में ये कंसोलिडेशन चल रहा था। आप देखिए यहाँ पर हम लोगों ने लो लगा दिए थे ग्यारह पैंतीस पे, पहले हाफ में आपको देखने को मिला ये हायर साइड मोमेंटम, फिर ग्यारह पैंतीस पे लो लगाने के बाद हम लोग कंसोलिडेशन कर रहे थे, ठीक है। यहाँ तक प्राइस बायर साइड ही था क्योंकि पहले खरीदारी आई, फिर प्राइस एक रेंज बनाकर कंसोलिडेशन करने लगा, ठीक बात है सर। लेकिन सेकेंड हाफ में अगर आप गौर करें तो दो बजे के बाद गिरावट की शुरुआत होती है। तो अभी का प्राइस वीक है। अब ध्यान से सुनिए, प्राइस एक्शन अभी कल के लिए प्राइस जो रहेगा, हमारा प्रेडिक्शन क्या है, प्राइस वीक रहने का प्रेडिक्शन कि प्राइस हो सकता है पहले हाफ में कमजोर रहे लेकिन ओपनिंग पॉजिटिव होगी। अब इन दोनों पॉइंट्स में कॉन्ट्रडिक्शन है कि नहीं, मतभेद है कि नहीं, समझ आ रहा है ना। देखिए इसीलिए ट्रेडिंग को जब आपको बोला जाता है ना, ट्रेडिंग को थोड़ा सा संभल कर कीजिए, फोकस होकर कीजिए, बहुत ज़्यादा चीज़ें सीखने की ज़रूरत नहीं है, जितनी चीज़ें आप सीख रहे हैं उसी पर कमांड कर लीजिए, ठीक है। क्योंकि अगर आप चीज़ों को जोड़ नहीं पाएंगे और आपके विचारों में मतभेद रह गया, कॉन्ट्रडिक्शन है सर, कैसे, क्लोजिंग पॉजिटिव है लेकिन सेकेंड हाफ का मोमेंटम नेगेटिव है, ठीक है। अब खरीदा जाए या बेचा जाए, तकलीफ है कि नहीं है, तो अगले दिन की ओपनिंग पर सब कुछ निर्भर करता है। क्या कह रहा हूं, दोहराता हूं, अगले दिन की ओपनिंग पर सब कुछ निर्भर करता है। जैसे प्राइस की ओपनिंग जो है वो अगर पॉजिटिव हो गई, गैप अप कर दिया, ठीक है, और गैप अप करने के बाद तो ओपनिंग तो पॉजिटिव हो गई लेकिन सेंटीमेंट कैसा था, नेगेटिव। सेकेंड हाफ का सेंटीमेंट कैसा था, नेगेटिव सेंटीमेंट था। तो प्राइस की ओपनिंग पॉजिटिव हो जाए और उसके बाद गैप अप करके अगर हो गई और प्राइस अपने स्विंग हाई के पास बावन पाँच सौ पचास या इसके पास खुले और ऊपर जाने की कोशिश करके पहले ही कैंडल में रिट्रेसमेंट कर दे या दूसरी कैंडल में कर दे और पहली कैंडल जो बने उसके लो ब्रेक होने लगे, जो भी बने, रेड बने या ग्रीन बने, उसके लो ब्रेक होने लगे, या फिर लो के पास एक इनसाइड कैंडल बने फिर उसके लो ब्रेक होने लगे, तो आप डे हाई का एसएल रख के शॉर्ट करेंगे, INTRADAY में ही आपको अच्छे खासे टारगेट मिल जाएंगे सर।
बात क्लियर हुआ? एक पॉइंट क्लियर हुआ, दूसरा पॉइंट क्लियर करते हैं, ठीक है। अब यही प्राइस अगर गैप डाउन कर देगा, गैप डाउन, तो प्राइस की क्लोजिंग कैसी थी? स्ट्रांग थी। तो जो शॉर्ट सेलर सेल करने का अप्रोच मौका ढूंढ रहा है, जैसे हम और आप अगर प्राइस को अभी बेहतर तरीके से समझ रहे हैं तो हमारा मानना क्या है, अभी हम लोगों ने एक शॉर्ट का पोजीशन प्लान क्या किया बताइए। अगर गैप अप किया और रेजिस्टेंस के पास ओपन किया, वहाँ से कोई रिजेक्शन दिखा, तब शॉर्ट करेंगे, ठीक है। इसका मतलब है हम महँगा भाव चाहते हैं बिकवाली के लिए, ये हमारा माइंडसेट है। तो जो हमारा माइंडसेट है वही सर एक अच्छे ट्रेडर का माइंडसेट होगा कि नहीं होगा, क्योंकि हम लोग चार्ट के बिहाफ पर ट्रेड करते हैं, जो दिखता है उसको ट्रेड करते हैं, जो सोचते हैं वो नहीं ट्रेड कर रहे हैं। अगर ऐसा कुछ दिखेगा तो ये ट्रेड होगा, नहीं दिखेगा तो नहीं ट्रेड होगा ना। इसी को कई ट्रेडर्स अपने माइंड से ट्रेड को बना लेते हैं कि प्राइस एक्शन नहीं दिख रहा है, उम्मीद है कि ऊपर जाएगा, जब जाने लगे तब पोजीशन एग्जीक्यूट किया जाता है, उम्मीद के बेसिस पे कुछ नहीं होता है, ठीक है। देखिए अभी भी जब प्राइस में हम एनालिसिस कर रहे होते हैं, प्राइस में हम लोग कुछ भी प्रिडिक्शन कर रहे हैं, प्रिडिक्शन का मतलब क्या है, संभावना को ही व्यक्त किया जा रहा है, ठीक है। तो वहाँ भी गलत होने की गुंजाइश है कि जो हो रहा है उसके फेवर में आप करेंगे तो भी आप गलत हो सकते हैं, और फिर जो हो नहीं रहा है वो आपने कर दिया तो, तो फिर गलत होने की पूरी पूरी गुंजाइश है। इसी वजह से आपके लॉस होते हैं। जो चार्ट पर दुखे बस वही ट्रेड कीजिए, ठीक है। अब जैसे कि हमको चाहिए महँगा भाव और वहाँ से रिजेक्शन, अगर सेलर आता दिखा तो शॉर्ट करेंगे, बाकी नहीं करेंगे। बात क्लियर हो गई, क्योंकि प्रीवियस डे के मोमेंटम और सेंटीमेंट को देखते हुए ये प्लान किया हम लोगों ने। दूसरी बात, अगर प्राइस ने गैप डाउन किया तो खुद से सोचिए, आप प्लान कर रहे हैं बावन छह सौ के पास गैप अप मिल जाए, फिर शॉर्ट करने का मौका मिले, अच्छी खरीद बिकवाली होगी, हम भी उसमें पोजीशन बनाएँगे, प्रॉफिट के लिए आप यही सोच रहे हैं। और आपको मिले बावन तीन सौ पचास का भाव और खुल जाए बावन हजार, तो सोचिए महँगा बेचने की सोच रहे थे और सस्ता बेचने को मौका मिल रहा है, बेचेंगे क्या? नहीं बेचेंगे, वेट करेंगे, है ना। तो जब भी प्राइस की क्लोजिंग पॉजिटिव हो और सेंटीमेंट नेगेटिव रहा हो सेकेंड हाफ में और गैप डाउन कर जाए तो और गिरावट नहीं होती है। फिर प्राइस ऊपर आकर अगर क्लोजिंग के ऊपर ट्रेड किया तो वहाँ पर लॉन्ग किया जा सकता है, ठीक है। अगर प्राइस प्रीवियस डे क्लोज के ऊपर क्लोज करने लगा, पिछले दिन की जो क्लोजिंग है उस प्राइस के ऊपर अगर क्लोजिंग मिलने लगी तो फिर लॉन्ग के लिए अपॉर्चुनिटी बनती है, शॉर्ट के लिए नहीं बनती। हालाँकि वो अपॉर्चुनिटी भी सेकेंड हाफ में बनेगी। फर्स्ट हाफ में अगर गैप डाउन के बाद प्राइस इसके ऊपर आ भी गया ना, तो जब तक ये हाई नहीं निकलेंगे तब तक आप लॉन्ग नहीं करेंगे। बावन छः सौ, बावन छः सौ आपके लिए ज़रूरी प्राइस है। अच्छा, अब कुछ लोग बोलेंगे कि सर प्राइस के प्रीवियस डे हाई तो बावन आठ सौ है, आप कह रहे हैं बावन छः सौ। अरे सर रेजिस्टेंस शिफ्टिंग है, ये सेलर जो यहाँ सेल किया ना वहीं रोक कर प्राइस को यहाँ पर इतनी देर तक सेल किया है, ठीक है। अगर आप इस प्राइस की सप्लाई काट देंगे तो ये सप्लाई चेन खुद कट जाएगी, इसको काटने में बहुत ज़्यादा तकलीफ नहीं होगी, ठीक है। ऐसे प्राइस एक्शन को हम लोग पहले भी प्लान करते रहते हैं। आपको ध्यान होगा जब हायर साइड मोमेंटम हम लोग देख रहे थे, जो चार जून के हाई लगे हुए थे, उनको जब हम लोगों ने इस तरीके से देखा था, बड़े टाइम फ्रेम पर है हम लोग, इस वजह से ऐसा दिख रहा है, है ना। ये मैं आपको दिखा दूँ, ये तो इस तरीके के प्राइजेशन में हम लोग क्या प्रेडिक्ट कर रहे थे, अगर ये हाई निकल गया तो इन हाई को निकलने में कोई तकलीफ नहीं होगा, क्योंकि यही सबसे बड़ा रेजिस्टेंस एरिया है। जब ये निकल गया तो कंसोलिडेशन के बाद इसको ब्रेक होना ही होना है, वो तय था हो जाएगा, ठीक है। इसी तरीके का ये भी प्राइस है जो अभी आप देख रहे हैं। क्या देख रहे हैं बताइए? प्राइस में सिर्फ बावन छः सौ ब्रेक हो जाएगा तो मान लीजिएगा बावन आठ सौ भी ब्रेक हो जाएगा, बस गैप अप से नहीं होना चाहिए, प्राइस INTRADAY में चल कर जाना चाहिए, ठीक है। अब एक बात तो ये हो गई, अब दूसरी बात पर आते हैं। अभी रिसेंटली अगर आप bank nifty का डेली टाइम फ्रेम देखेंगे तो डेली टाइम फ्रेम पर आपको एक फॉर्मेशन मिलेगा, नॉट फॉर्मेशन, ठीक है। अब ये नॉट फॉर्मेशन जो डेली टाइम फ्रेम पर बना हुआ है, ये किस तरीके से उपयोग में लाना है जरा ये समझ लीजिए। अच्छा, नॉट फॉर्मेशन का सेशन जिन लोगों ने अभी तक नहीं देखा है, मैक्सिमम ट्रेडर ने खुद कमेंट करके बताया, कॉल करके कमेंट करके कि सर डेली का बना हुआ है, अगले सेशन को ट्रेड कैसे प्लान होगा। तो देखिए, एक ट्रेडर का पहला जो लर्निंग का स्टेप होता है ना, वो आइडेंटिफिकेशन ही होता है कि आपकी अगर पहचान अच्छी होने लगी कि हाँ ये सेटअप बन रहा है, ये प्राइस बन रहा है, तो धीरे-धीरे आप एग्जीक्यूशन तक पहुंच जाएंगे। सबसे पहला आपका काम यही कि अपनी पहचान अच्छी कीजिए। चार्ट्स देखिए, कई ट्रेडर क्या करते हैं ना, bank nifty लगा लिया तो bank nifty को देख रहे हैं और bank nifty में कोई ट्रेड नहीं बन रहा तो शांति से बैठे हैं। मैं भी मानता हूं कि एक समय के बाद आपको एक, अ, इंस्ट्रूमेंट पर रहना होगा, या तो निफ्टी या निफ्टी, एक समय के बाद। लेकिन शुरुआती समय जब आपका प्रैक्टिस का चल रहा है तो मेरा मानना है कि मैनुअली आपको लगातार INTRADAY में 60 70 80 चार्ट्स देखने चाहिए। ये मैं आपको बता रहा हूँ। ये देखिए, ये कहने के पीछे रीज़न है, जब तक आप और चार्ट्स और प्राइस के प्राइस एक्शन और सेटअप्स नहीं देखेंगे तब तक आपकी प्राइस पर पकड़ अच्छी नहीं होगी। तो जब आपके पास खाली समय रहा करे ना, तो अच्छे प्राइस एक्शन के सेटअप्स देखा कीजिए और चार्ट्स, लिक्विडिटी जहां पर अच्छी रहती है, जैसे कि आपने इन्फोसिस देखा, विप्रो देखा, रिलायंस देखा, आईसीआईसीआई बैंक देखा, एचडीएफसी बैंक देखा। कुछ नहीं करना है, अगर इतने सारे चार्ट नहीं देखने तो एक bank nifty के कंपोनेंट्स को देखिए, H D F C, I C I C I, Kotak, S B I, ये चार्ट आपको देखने ही देखने हैं, तय मान लीजिए, ठीक है। तो जब भी bank nifty ट्रेड कर रहे हैं तो इन सारे चार्ट्स को लगातार ट्रैक करते रहिए, इससे आपकी प्राइजेशन पर कमांड अच्छी होती है, ठीक है। वैसे मेरा मानना तो है सर कि अगर आप दिन के 60 70 80 80 चार्ट देखेंगे, देखिए आपको लगेगा कि मैं कुछ आउट ऑफ द बॉक्स बात कर रहा हूँ कि ये पॉसिबल नहीं है। पॉसिबल तो सर दिन के डेढ़ डेढ़ सौ चार्ट भी देखना बड़ा आसान होता है, बस आपकी लगन होना चाहिए, बाजार से आपका जुड़ाव इस तरीके का होना चाहिए, वो पैशन आपको आगे लेकर जाएगा यहाँ पर, ठीक है। समझिए, ये प्राइस का इन नॉट फॉर्मेशन का ये हाई और ये लो। नॉट फॉर्मेशन का मतलब क्या है, पहले प्राइस को एक तरफ नीचे खींचा गया, दोबारा कॉस्ट पर ले आए तो हैमर कैंडल बन गया। फिर प्राइस हैमर कैंडल था, ऊपर चलता ही चला गया, पॉजिटिव प्राइस था, फिर ऊपरी लेवल पर बड़े सेलर मिल गए तो फिर एक इन्वर्टेड हैमर कैंडल बन गया। तो एक ही समय पर बड़ी सप्लाई, उसके बाद बड़ी डिमांड, फिर डिमांड कंटिन्यू चली तो हायर लेवल पे फिर उतनी ही बड़ी सप्लाई। इसका मतलब होता है एक बड़े बायर सेलर के बीच में प्राइस फंस गया है। मैंने क्या कहा, एक बड़े बायर सेलर की रेंज में प्राइस फंस गया है। अच्छा, एक नॉट फॉर्मेशन जब बनता है तो उसके मिड इन रेंज को हम कहते हैं no trading zone. No trading zone क्यों? अब एक बात बताइए, अगर इस रेंज में कहीं भी बावन छह सौ के आसपास प्राइस पहुंचा और सडन एकदम आपको शॉर्ट सेलिंग मिली, वहां से प्राइस में एक पैनिक बना और अचानक से तीन चार सौ पॉइंट प्राइस गिर गया, तीन चार सौ पॉइंट गिरा, इधर आया बावन हज़ार के आसपास और वहां पर सडन एक बाइंग मिली, अचानक से प्राइस पाँच तीन चार सौ पॉइंट की कैंडल बना देगा। क्यों? ये बड़े बायर सेलर की रेंज है, यहाँ पर बड़ी बड़ी खरीदारियां एक दूसरे को काटने के लिए होंगी। और इंट्राडे ट्रेडर जो ऑप्शन बायर है उसका टारगेट होता है साठ सत्तर अस्सी पॉइंट डेढ़ सौ पॉइंट, जब वो रेंज को ट्रेड कर रहा है। इस रेंज में आप कोई ट्रेड एग्जीक्यूशन करेंगे तो आपके टारगेट रहेंगे सौ डेढ़ सौ, इससे ज़्यादा दो सौ पॉइंट से ज़्यादा आप नहीं ले पाएंगे, है ना। तो जब आप दो ढाई सौ पॉइंट की ट्रेड प्लान कर रहे हो तो आपका स्टॉप लॉस क्या होगा, सौ एक सौ बीस point maximum, max to max बता रहा हूँ। वैसे तो पचास सत्तर अस्सी पॉइंट एक एवरेज एसएल होता है bank nifty स्पॉट प्राइस की अगर बात की जाए तो। तो आप सत्तर अस्सी पॉइंट का एसएल प्लान करेंगे, लेकिन इतनी बड़ी सप्लाई के बीच में, इतनी बड़ी डिमांड के बीच में अगर आप फंस गए तो एक एक कैंडल आप देखेंगे तीन तीन सौ पॉइंट, ढाई ढाई सौ पॉइंट का बन जाएगा। तो आपका रिस्क रिवार्ड रेशियो बिगड़ जाएगा, पोजीशन साइजिंग आपकी खराब हो जानी है, है ना, साइकोलॉजिकली आप बहुत वीक हो जाएंगे। इस वजह से मैं बोलता हूँ ऑप्शन बायर्स को पता होना चाहिए कि कब खरीदारी करनी है, कब बिकवाली करनी, कब क्या नहीं, है ना। तो सिर्फ अभी के लिए अगर प्राइस बावन छः सौ से बावन आठ सौ के पास पहुंचे और वहां से रिजेक्शन दिखे तो शॉर्ट कर सकते हैं, वही डे हाई के स्टॉप लॉस के साथ, प्रीवियस डे हाई के एसएल के साथ। अगर प्राइस इक्यावन आठ सौ के आसपास पहुंच रहा है और यहां से कहीं से रिवर्सल पॉजिटिव कंसोलिडेशन दिखे तो लॉन्ग कर सकते हैं। इसका मतलब है इंट्राडे में मात्र सपोर्ट और रेजिस्टेंस को तो ट्रेड किया जा सकता है, बाकी कुछ भी नहीं, ठीक है। ये रेंज एक नो ट्रेडिंग रेंज है। लेकिन एक वेटेज की अगर बात की जाए तो हेज का, नॉट का फॉर्मेशन, ये जो प्राइस में गांठ लगने का फॉर्मेशन है ना, कि ऊपर नीचे से खरीदारी और ऊपर से बिकवाली, और ये बड़े बायर सेलर की रेंज फंस गई, ये अगले ट्रेंड का डिसाइड भी करता है। यहां से क्या होता है, ये हाई लो इसीलिए मार्क किए कि बड़े सेलर और बायर आपस में फाइट कर रहे हैं, हमारा तो कोई लेना देना नहीं सर, छोटे पैसे वाले लोग हैं हम लोग, है ना, तो हम लोग बाजार से दूर बैठते हैं। और दूर बैठकर करेंगे क्या, वेट करेंगे कि प्राइस का अगला फर्दर ट्रेंड क्या होगा। अगर कोई भी बायर आकर प्राइस को इस हाई के ऊपर ले गया तो अगला ट्रेंड पॉजिटिव है, अगर सेलर आकर प्राइस को इस लो के नीचे ले गए तो अगला ट्रेंड नेगेटिव है। बात क्लियर हो गई? तो इस बात को ध्यान रखना है। अब ये जो रेंज है ये ट्रेंड डिसाइडेड रेंज है कि अगर हाई ब्रेक हो गए तो हायर साइड प्राइस का मोमेंटम की शुरुआत हो जाएगी, लो ब्रेक हो गए तो लोअर साइड प्राइस के मोमेंटम की शुरुआत हो जाएगी। ये भी ध्यान रखना है। ट्रेंड डिसाइड अब इसी रेंज से होगा अगला कि क्या ट्रेंड है फर्दर आगे दो तीन दिन का, चार दिन का अगला फर्दर ट्रेंड क्या होगा। जब तक प्राइस इस रेंज में है तब तक हम नो ट्रेडिंग रेंज को ट्रेड कर रहे हैं, ठीक है। आज मैं बहुत शॉर्ट में चीज़ों को खत्म कर रहा हूँ, थोड़ा समय का अभाव है इस वजह से, ठीक है।
जितना भी अगर कोई भी आपको सेशन में डाउट रह गया हो तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा, ठीक है। अब कल का सेशन हम लोग और ब्रीफिंग से करेंगे और विस्तार से करेंगे शाम का एनालिसिस। अभी जितने पॉइंट्स मैंने बताए हैं इनको बहुत ध्यान से माइंड में रख कर ट्रेड कीजिएगा। बावन आठ सौ से लेकर ये जो रेंज है बावन छः सौ मानिए, बावन छः सौ से लेकर ये इक्यावन आठ सौ तक की जो रेंज है ये एक नो ट्रेडिंग रेंज है ऑप्शन बायर के लिए। वो सिर्फ INTRADAY सपोर्ट, INTRADAY रेजिस्टेंस को ट्रेड कर सकता है, उसके अलावा आप कुछ ट्रेड नहीं कर पाएंगे, ठीक है। जैसे प्राइस देखिए सपोर्ट के पास पहुंच रहा है, यहाँ से पिछली डिमांड उठी तो प्राइस देखिए तुरंत चलने लगा, है ना। प्राइस यही रेजिस्टेंस के पास पहुंच जाता तो यहीं से आने लगता। तो INTRADAY में सिर्फ आप सपोर्ट रेजिस्टेंस ट्रेड करेंगे, इसके अलावा कुछ नहीं। इसी पॉइंट को बस ध्यान रखना। जब प्राइस इस रेंज से निकल जाए फिर आप हायर हाइज लोअर लोज जो आप चाहें buy on dip sell on rise वो आप कर सकते हैं, बड़े टारगेट्स के लिए आप जाएंगे, ठीक है। चलिए शुभ रात्रि, धन्यवाद।